तो जो मैं बहुत टाइम से वीडियोस में बोल रहा था कि हम अपने घर पे कुछ बनाने का प्लैन कर रहे हैं तो फाइनली हमारे पास सारा सामान आ चुका है कल ही आ गया था वैसे हमने अलड़ी यूज करके भी देख लिया तो हमने बहुत रात को उस पे काफी मूवीज और देखी तो अभी आपको दिखाते हैं आज मैं व्लॉग यह इसका रिव्यू करने के लिए बना रहा हूँ और पर में एक थेटर रूम बना रहे हैं जिसके लिए मैंने मंग आया था बैनक्यू का प्रोजेक्टर तो आपको पता चले है कि वाई इट्स पेशल प्रोजेक्टर और अभी मैं आपको इसके कुछ शॉट्स दिखाता हूँ फिर उसके पास सीधा चलेंगे प्रोजेक्टर और आपको उसके कुछ मैं वीडियो भी सेंपल करके दिखाऊंगा और इस प्रोजेक्टर का सबसे अच्छी बात क्या है कि आपको इस प्रोजेक्टर को के लिए कोई वो पेपर या जो वाल स्क्रीन जो सॉरी जो प्रोजेक्टर स्क्रीन होती है वो नहीं चाहिए यू के सिंपली प्रोजेक्टिट ऑन यूर वाल कुछ नहीं चाहिए आपको उसके लिए और सेकंड जो सबसे अच्छी बात इसकी एक और है कि यह प्रोजेक्टर बाइदावे मैंने यूएस से मंगवाया है तो यहां पर भी यह प्रोजेक्टर आता है अगर किसी को सर्च करना है तो वो सर्च कर सकता है इसका मॉडल नंबर है मैं आपको देखके बताता हूं तो इस फाइव एटी फाइव पी तो आप एमेजन पर सर्च कर सकते हो यहां पर काफी कॉस्टली है यूएस से मेरे को अच्छा का साथ इसकाउंट मिला तो चलते हैं वटावर टाइम नहीं ल तो अब से पर प्रॉजेक्टर करते हैं सके बॉक्स से जो सबसके बॉकस पर जाएव और इंटर्टीनमेंट तो इस डिइटल प्रोजेक्टर बाए डावे डिजिटल प्रॉजेक्टर क्या होता है धाई यह DLP प्रोज्धेक्टर है तो यह एक इसके अंदर चेप होती है जिसके तुरू यह image create करता है तो यह laser यह laser projector है this is not LED projector इसमें भी आप difference google कर सकते हो क्या major differences है और यह इसके कुछ features है dual HDMI living room keystone है इसमें 3D support है जो इसमें काफी अच्छी चीज मेरे को लगी अभी तक मैंने इसको use करके नहीं देखा पर यह बहुत जादा अच्छा चीज है परकर मैंने YouTube पर और लोगों की भी इस projector के related videos देखी है अगर आपके पास 3D glasses है इसके लिए DLP 3D glasses आती है special तो अगर आपके पास वो है तो आप इस पे proper 3D experience ले सकते हो तो यह up to USB power है इसमें जो कि USB आप डिरेक्ट नहीं लगा सकते हो तो अगर आप इसको lamp safe mode पर रखते हो तो यह 15 hours 15 hours इसकी lamp life है तो इसमें basically क्या होता है हर प्रोजेक्टर में यह चीज होती है कि within कुछ hours life के बाद आपको इसका lens जो है वो चेंज lamp जो है basically वो चेंज करवाना पड़ता है तो वो ज्यादा cost लिए नहीं होता लाइक यह 15 hours 15 हजार hours बहुत जाद होते हैं अगर आप इसको रोज चार-पांच घंटे पी चलाओगे तो यह 10-15 साल तो कहीं नहीं गया तो यह काफी अच्छी चीज है और इसमें 10W का इक inbuilt speaker भी है और digital lens shift है इसमें यह अप टू 300 इंचिस तक की display बना सकता है और इसके side पर कुछ नहीं है अभी चलते हैं प्रोजेक्टर पर तो start करते हैं अभी unboxing video नहीं डालूँ है इसमें as मैंने unbox इसको जैसा कि मैंने आपको बताया है मैं अलड़ी कल कर लिया इसको unbox unboxing videos आपको बहुत मिल जाएंगी YouTube पे main as काफी चीजी ऐसी थी जो मेरे जैसे लोग हैं जो घर पे projector लगाना चाहते हैं और पहली बार लगाना चाहते हैं उनके पास पहले कोई projector नहीं है तो market में बहुत से projectors आते हैं जो आपको confuse कर सकते हैं कि और आप सस्ते के चकर में बहुत एक लोग लेवल प्रोजेक्टर बाए कर सकते हो उस धोके से तो मैं आपको suggest करूंगा इन सब जो YouTube पे videos और भी बहुत जादा हैं जो आपको बोलते हैं कि आपको 2000 में प्रोजेक्टर मिल जाएगा 5000 में प्रोजेक्टर मिल जाएगा इतने सस्ते प्रोजेक्टर नहीं आते हैं जो अच्छे प्रोजेक्टर होते हैं सब आपको बोलेंगे 1080 पी ए 4 गया है बट एक्च्वल में उनकी resolution बहुत गंदी होती है तो please do search wisely while searching for projectors if you are trying if you are planning to buy a new projector for your house तो यह वैसे प्रोजेक्टर तो इसके साथ start करते हैं सबसे पहले मैं आपको इसकी story बताता हूं यह मेरे को मिला कैसे है मैंने search कैसे किया actually I was planning for some another projectors इसमें basically क्या है जैसे कि आप background में देख पा रहे हो तो इसमें inbuilt android system नहीं आता है क्यों नहीं आता है यह मैं आपको आगे जाके बताऊंगा प्रिकेस मार्केट में बोगा से latest projectors आ रहे हैं जिन में आज के time पे यह सब चीजें added हैं like android inbuilt आरा आजकल projectors में पर मैंने वो नहीं लिया है the reason being उसमें यह था कि जो वो projectors हैं वो cost तो इतने ही पड़ते हैं फिर इससे भी जादा पड़ते होंगे I guess और उनका जो quality है जो उन सब की quality है वो इतनी अच्छी नहीं होती है तो अभी मैं आपको सबसे पहले हम projectors से start करते हैं तो इसका ऐसा कुछ यह उपर से ऐसा है कुछ yes तो यह इसका back button this is menu button this is auto तो यह eco blank है मेरे को इसके सारे features नहीं बता अभी because मैंने भी अभी एक ही दिन के लिए use case को ज़्यादा use नहीं किया और यह इसका source बटन है जो आप इसका source change कर सकते हो और यह इसकी adjustment करने का यह keystone auto keystone भी है इसमें और इसमें vertical 40 degree 45 degree जो है vertical keystone भी है यह power button है normal और यह इसका remote का sensor है जो आप और इसमें remote की कोई problem नहीं आती ऊपर भी sensor है और आगे भी आपको sensor में रहा तो कोई problem नहीं आती एक भी percent जैसा कि मैंने आपको बोला so this is a 1080p projector जैसा कि आप देख पा रहे हो और यह इसका ऐसा कुछ lens है तो यह 1080p lens है जो कि बहुत अच्छी quality देते है रात हमने इसको 4-5 गंटे यूज की है and like I am in love with that बहुत अच्छा projector है और इस side से गरम बात करें तो इसका यह fan है अगर आपको अंदर दिख रहा होगा तो यह इसका fan है इसकी थोड़ी सी में को problem लगे बिकाज यह काफी गरम हवा इधर से इसका fan जब हीट basically इसका temperature control करने के लिए यह heat बहुत मारता है यहां से तो यह काफी heat release होती है इसके इस पाट से basically और और इस side पर कुछ भी नहीं है और अगर हम back पे आए तो आपको power source मिल जाता है audio के लि अगरे को काफी personally अच्छा लगा और USB है और इसकी USB का एक negative part है that is कि आप इसकी USB के साथ like सीधा pen drive लगा के इसको output नहीं दे सकते हो this is only for power source जैसा कि यहां पर देख सकते हो power का बना भी हूँ है तो it's like कि अपना HDMI यहां पर लगा हो जैसा कि fire stick है और fire stick की power यहां से directly दे सकते हो और this is a VGA output RS 232 port तो यह और इसमें आपको Kingston lock भी मिल जाता है यह आपको laptop में भी देखने के लिए मिलता होगा काफी अच्छी चीज़ है और इस side इसके speakers है इसमें inbuilt speaker भी आते हैं I'm not sure आपको दिख रहे होंगे clearly या नहीं यह जो अंदर shine कर रहे black तो यह काफी इसके speaker है और इस साइड इसका fan भी इस साइड भी एक fan है पर main इस साइड से heat नहीं आती है heat जैसा कि मैंने आपको बताया यह major fan इसका यही work करता है दूसरी साइड वाला fan इतना work नहीं करता और another thing हाँ और यह इसका नीचे screw है जो जो इसकी height adjust up कर सकते हो अगर आपको इस angle पर नहीं इसके box में कुछ नहीं था एक warranty card था एक ही इसके साथ remote आता है जो की काफी अच्छा है यह focus होने का wait कर रहे थे हम और यह काफी अच्छा remote है इसमें आपको सारे sound mode मिल जाता है eco blank है back menu source जो आपको buttons मैंने projector पे दिखाये वो सारे button इस पे भी है और यह keystone का button आ गया और यह mode आप इसमें change कर सकते हैं इसमें काफी mode दिस्प्ले के that is cinema mode है gaming mode है आप इस पे पी जो ps5 लगा के ps कोई भी playstation है वो लगा के इसके साथ play कर सकते हो ps5 इसकी वो latest है तो उसकी भी connectivity इसके साथ होती है और यह आपके power button और on करने का button हो गया इसको rest यहां पे इसके साथ batteries थी वो म पते ही होगा तो यह मैंने converter लिया था और उसके साथ अब हम इसको connect करेंगे और मैं आपको चला के दिखाता हूं इसको कि क्या experience है मेरा user experience क्या रहा है वैसे मैंने कल इसको काफी time चलाया है तो मेरे को personally बहुत जादा अच्छा experience रहा अगर किसी को लेना है तो मैं personally recommend करूंग कि आप same model ले सकते हो इंडिया में around 70 to 75,000 का cost करता है बाहर से US से मैंने मंगवाया है तो मेरे को काफी सही price पर मिले तो अभी हम इसको आपको मैं चला के दिखाता हूं कि कैसा है यह कितनी display create कर सकता है तो this is एक मैं आपको इसकी चीज दिखाना भूल गया that is कि जो इसका यह उपर से this is basically a zoom and a focus तो यहां से आप zoom कर सकते हो और यहां से आप sorry यहां से zoom कर सकते हैं यहां से आप focus कर सकते हो काफी अच्छी display काफी crisp और bright display बनती है अभी मैं आपको बना के दिखाता हूं within a minute मैं इ अभी तक मैं विडियो pause करूँगा एंड इसको setup करने के बाद आपको दुबारा में हमने setup कर लिए अभी के लिए हम ऐसे ही setup करना पड़ेगा अभी हम प्रॉपर इसको setup नहीं कर रहे हैं मैं इसको सिर्फ on कर रहा हूं आपको दिखाने के लिए इसलिए मैंने बैट पर रख दी है तो यह इसका remote है और हमने अपनी fire stick इसके साथ लगा दी है जैसे कि मैंने आपक हम वाल पर ही इसको प्रोजेक्ट कर रहे हैं तो आपको कुछ टाइम में देखने के लिए मिलेगा यह आप देख सबके बैंक्यू का लोगो आ चुका है और यह अपने आप एडजस्मेंट कर लेता है कि कौन से सोर्स में यह कनेक्टेड है तो यह अभी अराउंड आए कि क कुछ 60-65 cm की हम स्क्रीन देख रहे हैं और इसका डिस्टेंस हम कैसे बढ़ा सकते हैं इसको जितना हम पीछे करते रहेंगे जितना डिस्टेंस बढ़ाते रहेंगे उतनी स्क्रीन बढ़ी होती रहेगी इसकी तो जैसा कि आप देख सकते हो इसने अल्रेडी मेरी जो फायर स्टिक है वो पिक कर ली है इसने खुदी वहां से देख लेकि फायर स्टिक कनेक्टेड है और जैसा कि आप देख सकते हो यह इंडिया पाकिस्तान का मैस तो आप क्लेरिटी चेक कर सकते हो आपको एक दम ऐसा ह किया हुआ है एक टाइम के लिए अगर आप नहीं देखते हैं कि प्रोजेक्टर कनेक्टेट है तो बिल्कूल ऐसा लगेगा आपको कि यह कोई टीवी ही है तो आप देख सकते हो और फोन में क्लेरिटी में आपको इन एक्चुल बता दूं थोड़ी कम आ रही है क्लेरिटी इ एड़ेटिंग से या किसी और तरीके से मैच करने का ट्राइ करूंगा तो अब हम आपको कुछ प्ले करके दिखाते हैं जैसा कि यूट्यूब भी लगा लेते हैं सबसे पहले तो तो मेरी यूट्यूब ऑलड़ी कनेक्टेड ही है यहाँ पर तो ये 60-65 cm की का वॉल बनी हुए है इस टाइम यहाँ पर और ये ट्विन टावर्स की कोई न्यूस चल रही है जो नॉड़ा में काफी हो रही है तो हम इसको अगर देखना चाहिए तो कुछ भी देख सकते हैं फिर मैं आपको सॉंग सुना हूँ अगर यह हमारी ही रील आ हुए है तो हम यही खोल के देख लेते हैं कॉपी राइट का इशू भी नहीं रहेगा तो इसके साथ मैंने अपनी साउंड बार कनेक्ट की हुए है साउंड बार का भी रिव्यू मैं बहुत जल्दी दूँगा यह कल मैं अपने फेमिली को दिखा रहा तो कुछ पुराने स सुन रहे थे तो अगर आपको हम अपने चैनल की कुछ वीडियो देख लेते हैं मैं अपनी शाथी की वीडियो देख रहा था यहां पर जो हमने अपलोड की हुई है तो हम वही चेक आउट करते हैं या तैस्वान तो यह कुछ स्मॉल पार्ट था इसका और हम आपको यह दिखा सकते हैं कार जो हमने रिव्यू की थी तो उसको आप कहीं से भी कर जाना नहीं कर सकते हो कोई औप्शन है तो फ्रॉम पेरी बेगनिग अभी आप स्टार्ट इव्लॉग तो यह कुछ सेंपल आपको कुछ और सेटिंग्स देने बागी प्रोजेक्टर की बहुत ज्यादा सेटिंग्स मैं इतना डीटेल में नहीं जाओंगा अगर किसी ने बाय करना है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो वैसे इसके हम मेन्यू में जाते तो बहुत ज्यादा ओप्शन हमारे पास हैं जासा कि मैंने आपको बताया था पिच्चर मोड है और आपका साउंड की सेटिंग्स है और इसकी बेसिक कुछ सेटिंग्स है जो सोर्स मेन्यू सेटिंग्स पावर प्रोजेक्शन पोजीशन यह काफी अच्छी है से हीव खilsन दशन हैं से बहुत लोग इसको फ्रेंट में नहीं रखते हैं कुछ लोग सीलिंग पर लगाते हैं इसको कुछ लोग राइयट साइड रखते हैं तो यह उसके रिलेटब है बाकी यह अगर आप लोग नहीं यूज कर रहे हो तो 20 मिनट्स में ये ओफ हो जाएगा कुछ और मेन्यू सेटिंग्स आटो सोर्स तो मैंने ओन किया हुए जैसा कि मैंने आपको बताया विकेज ये अपने आप सोर्स जो होता है इसका वो एड कर लेता है बाकी इसको हम कुछ भी रख सकते हैं यहां पर जो स् हैं और इसके मोड्स भी है मैंने सुभा देखे थे हैं नौट सो शौर अब मैंने कहां से शेक आउट किये थे वह कहीं से तो किये थे जो मैंने सोचा भी था कि मैं वीडियो में जरूर दिखाऊंगा एक बार बट आया फॉर्गर्ट नाओ तो इसके आप राइटनेस कंट् रास्ट कितने ज्यादा हो जाते होंगे नौएस रिडक्शन तो यह रहा लाइट मोड तो इसमें जो लैंप मोड मैंने अभी लैंप सेव मोड पर रखा हुआ है आप इसको स्मार्ट इको पर कर सकते हो और नॉर्मल मोड पर कर सकते हो थोड़ा थोड़ा फरक पड़ता है कम वैसे सुजेस्टेड होते हैं कि आप लैंप सेफ पे चलाओ इसको सही रहते इतना कोई फरक नहीं आता लाइट यहां कलर में बाकी आप देख पा रहे हो क्वालिटी तो बहुत ज्यादा अच्छी है और अगर किसी को इन एक्चुल देखनी है तो वह मेरे को कमेंट देख रही हैं कैमरा में रिकॉर्ड कर रहा हूं तो यह आईफोन में ही शायद वो में भी लेंस के कलर से हैं जो यह हैं इसके कलर जायए शायद तो बाकी काफी सभी है और आप कुछ भी अदिशनल चाहिए तो आप मेरे को कमेंट इसमें बता सकते हुआ कि दिमांड पे इ यह वीडियो बनाई थे हैं काफी लंबी वीडियो बन गई है तो थैंक्स फॉर वाचिंग दी वीडियो एंड स्टे टून्ड फॉर अपकमिंग वीडियोज में काफी वीडियोज डालूगा एस मैंने सांट बार का रिव्यू भी डालना है और दो चार चीजों पर डालेंग झाल झाल